नमस्कार आप सभी को दोस्तों, welcome back to my channel Ishita's stories official. आज के वीडियो में मैं आपको दिखाना चाहूँगी जो मैंने प्रोजेक्ट बनाया है अपने स्कूल के लिए। तो फिर ये है मेरा प्रोजेक्ट जिसे मैंने अपने स्कूल के लिए बनाया है। ये है मेरा सब्जेक्ट ईवीएस का प्रोजेक्ट। इस प्रोजेक्ट में हमें बनाने के लिए कहा गया था कि कौन से कौन से जगहों पर जंगल है और कौन से कौन से जगहों पर जंगल की कमी है। तो यहाँ पे आप सब लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ कीज है। यहाँ पर जो डार्क ग्रीन कलर है वो इंडिकेट करता है कि कहाँ पर बहुत ज़्यादा thik forest है, और ये जो लाइट ग्रीन कलर है वो इंडिकेट करता है कि कहाँ पर थोड़े हल्के फुल्के यानी कि लाइट forest है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने हर जगह पे थोड़े थोड़े forest को इंडिकेट किया है। तो इसमें यह मैंने ड्रॉ किया है India का मैप, और India के मैप में यानी कि हमारे कंट्री India में 28 स्टेट्स है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये साइड के स्टेट्स है इन्हें हम सेवन सिस्टर्स भी कहते हैं। यह है हमारा नॉर्थ डायरेक्शन, यानी कि ऊपर वाले हिस्से को हम नॉर्थ डायरेक्शन कहते हैं। और ये है साउथ डायरेक्शन। यहाँ पर आते हैं तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका या फिर आंध्र प्रदेश को हम साउथ स्टेट्स कह सकते हैं। यह, ये है ईस्ट डायरेक्शन, जहाँ पर यहाँ पे हमें कुछ स्टेट्स दिखने को मिलते हैं। यहाँ पर है वेस्ट डायरेक्शन। वेस्ट डायरेक्शन में हम गुजरात, राजस्थान या फिर महाराष्ट्र को वेस्टर्न स्टेट्स के रूप में जान सकते हैं। यहाँ है China, this is Pakistan and Afghanistan. यहाँ है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स के साथ साथ लक्षद्वीप, यह दोनों India के पार्ट है। यह है दादर एंड नगर हवेली। हमारे साउथ डायरेक्शन की तरफ है इंडियन ओशियन। सो फिर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि लद्दाख के तरफ थोड़ी सी मात्रा में जंगल है और जम्मू एंड कश्मीर में लाइट forest है। यहाँ पर हम आते हैं ईस्टर्न साइड में, जहाँ पर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश का पूरा स्टेट very thik forest से भरा हुआ है। जो जो thik forest है वहाँ की जगह मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि यहाँ पर जो हमारी ईस्टर्न साइड्स है वहाँ पर सबसे ज़्यादा thik, thik forest है, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, मिजोरम और सिक्किम। और इस तरफ में हम झारखंड में देखें तो उसका इस साइड का पार्ट भी thik forest से कवर्ड है। वेस्ट बंगाल का भी ईस्टर्न पार्ट thik forest से कवर्ड है। यहाँ पर अगर हम साउथ की तरफ देखें तो साउथ में कर्नाटका में सबसे ज़्यादा thik forest है, बाकी आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला इस सब में लाइट forest है।
वेस्ट में देखें तो वेस्ट की तरफ ज़्यादातर स्टेट्स में डीप फॉरेस्ट्स की मात्रा नहीं है। उत्तर प्रदेश में बहुत कम ही मात्रा में, वो भी बहुत लेस थिक forest है। राजस्थान में भी काफ़ी कम thik forest है। जैसे कि आप जानते हैं कि राजस्थान एक बैरन लैंड का एरिया है और वहाँ का शिप ऑफ डेजर्ट एनिमल हम कहते हैं कैमल को। कैमल को राजस्थान का शिप ऑफ डेजर्ट कहा जाता है। बिहार में भी उत्तर प्रदेश के जैसी ही थोड़ी मात्रा में काफ़ी कम thik forest है। महाराष्ट्र का ईस्टर्न साइड फॉरे-, डीप forest से कवर है और यह forest छत्तीसगढ़ में भी फैलता है। यहाँ तक कि पूरे India में सबसे ज़्यादा forest अरुणाचल प्रदेश या फिर हम सिक्किम कह सकते हैं, दोनों very thik forest से स्टेट्स भरे हुए हैं। तो फिर ये रहा मेरा आज का प्रोजेक्ट। आपको ये कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से करना और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना ताकि दूसरे बच्चों को भी हेल्प हो। और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय बाय, मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।